Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम बात करेंगे आप स्टॉप लॉस और टारगेट कैसे लगाएंगे Upstox App में, वो हम आपको बताएंगे। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. अगर आपने Upstox में अभी तक अपना अकाउंट ओपन नहीं किया होगा तो लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अगर आपको अकाउंट ओपनिंग वीडियो देखना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट में जाएंगे और आपको डीमेट अकाउंट ओपनिंग वीडियोस मिलेगी। आप यहाँ से Upstox का वीडियो देख करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको डबल बोनस मिलेगा क्योंकि वो डायरेक्ट कॉल ऐप के लिंक है। ठीक है, तो सिंपल हम इसको लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद ओके ओके I understand पे हम क्लिक करेंगे। Then यहाँ पे हम लोग देखिए ट्रेडिंग करें या फिर इन्वेस्टमेंट करें, दोनों में ही सेम मेथड रहता है स्टॉप लॉस और टारगेट लगाने का। ठीक है, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे सोचते हैं कि रिलायंस का ये शेयर है। ठीक है, हम यहाँ पे समरी पे क्लिक करते और बाय पे क्लिक करेंगे। हम लोग यहाँ पे कितनी क्वांटिटी में आपको बाय करना है वो आप लोग डाल लीजिएगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है ऑर्डर टाइप में एस एल लिमिट का। ठीक है, एस एल लिमिट पे आपको क्लिक करना है। आपको कितना प्राइस पे एग्जिट करना है, स्टॉप लॉस लगाना है। ठीक है, लाइक तीन हज़ार एक सौ तिरानवे सपोज करिए कि हम सोच रहे हैं कि तीन हज़ार पे हम इसको एग्जिट करना चाहते हैं, तो हमने तीन हज़ार रुपये डाल लिया इसका एग्जिट प्राइस। और सिंपल आपको जो अभी एड फंड मिल रहा है आपको सिंपल बाय पे क्लिक करना है और आपका एंट्री लग जाएगा और आपका स्टॉप लॉस यहीं से डायरेक्ट लग जाएगा। ठीक है, बट देखिए एंट्री के साथ हम लोग स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, टारगेट नहीं लगा सकते। ठीक है, तो जब आपका पोजीशन चालू रहेगा, ठीक है, आप पोर्टफोलियो में गए, पोजीशन पे आप लोग जाएंगे यहाँ पे, तो आपको पोजीशन पे आपको एग्जिट पे क्लिक करना है। जब आप लोग पोजीशन पे एग्जिट पे क्लिक करेंगे ना तो आपको वहाँ पे प्राइस मिलेगा। ठीक है, जैसे हम लोग बाई करते हैं तो प्राइस मिलता है ना, कितने प्राइस पे बाई करना है, तो एग्जिट के टाइम पे भी आपको प्राइस मिलेगा। तो आपको लिमिट प्राइस पे क्लिक करना है और हम सोचते हैं कि यहाँ पे तीन हज़ार पाँच सौ का प्राइस रहना चाहिए बाइंग का, तो हम यहाँ पे सिंपल उसका तीन हज़ार पाँच सौ का एग्जिट प्राइस रख लेंगे और हम सिंपल उसको ऑर्डर को आगे बढ़ा देंगे, तो हमारा टारगेट यहाँ पे लग जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग टारगेट और स्टॉप लॉस लगा सकते हैं अपने Upstox App में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।